कैसे हैं आप लोग, कैसी पढ़ाई चल रही है? आशा करता हूँ आप लोग की पढ़ाई बहुत बढ़िया से चल रहा होगा। आज हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ का geography का चैप्टर नंबर फर्स्ट है रिसोर्स एंड development. आज हम देखेंगे development resources. इससे पहले भी हमने एक वीडियो बना के प्लेलिस्ट में डाला हुआ है, जिन बच्चों को जो पोर्शन समझ में नहीं आता है वो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। और हमारा साइट है W W W dot full expand F U double L E X P A N D dot com. जो भी चैप्टर हम फिनिश करते हैं उसके एक्सरसाइज के आंसर जो है हम अपने साइट पे अपलोड कर देते हैं ताकि आप लोगों को टाइमली प्रिपरेशन हो पाए। ठीक है, अब हम देखते हैं development resources. जैसा कि हमें पता है कि resources का यूटिलाइजेशन ह्यूमन बीइंग के लिए, उनके सर्वाइवल के लिए और जो है maintaining of quality of life के लिए इम्पोर्टेंट होता है। जितने भी हमारे resources हैं, बिना उसके जो है हमारी ज़िंदगी जो है नहीं चल सकती है, जो नॉर्मल लाइफ है वो जो है नहीं चल सकता है। तो ये जो है resources जो है हमारे लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, और कुछ लोगों को ये बिलीव्ड है, it was believed that resources of free gift of nature, कि ये जो है हमें तो फ्री में मिला है, इसलिए इसका जो है यूटिलाइजेशन जो है इनडिस्क्रिमिनेटली लोग करते हैं। इनडिस्क्रिमिनेटली मीन्स what, मतलब अंधाधुंध, बिना जुडिशियस, जुडिशियसली, मतलब कि कहाँ पे कितना मात्रा में यूटिलाइजेशन करना है, ऐसा नहीं करके जो है रैंडम वे में जो है यूज़ करते हैं। तो इससे जो है हमारा जो भी resources का जो रिजर्व है उसके लिए प्रॉब्लम्स जो है क्रिएट हो गया। पहला प्रॉब्लम क्या है, depletion of resources. Depletion of resources, इसका मतलब क्या है? डिप्लीशन ऑफ resources का मतलब ये है कि जो हमारे resources जो हैं वो कम होते जा रहे हैं। ठीक है, उसका क्षरण होता चला जा रहा है। क्यों? Because of greed of a few individual. क्योंकि कुछ ग्रीडी लोग जो हैं, कुछ लालची लोग हैं, वो ज़्यादा जो है दोहन करना चाहते हैं। ठीक है, resources का जो है मतलब कि रिक्वायरमेंट से ज़्यादा। तो इसलिए क्या होता है कि ये जो है डिप्लीशन जो है हो रहा है resources का। एंड दूसरा है accumulation of resources in few hands. दूसरा प्रॉब्लम्स क्या है कि accumulation of resources in few hands, कुछ लोगों के हाथ में ही जो है ज़्यादा resources जो है चला जा रहा है। ठीक है, जैसे कि इंटर्न, और इससे क्या प्रॉब्लम हो रहा है, divided the society into two segments. ठीक है, रिच एंड पुअर। तो इससे क्या है कि रिच एंड पुअर में हमारी सोसाइटी जो है डिवाइड होती चली जा रही है। जो भी resources हैं वो आवश्यकता से ज़्यादा एक आदमी के पास चला जा रहा है, वेयर एज किसी को जो है वो resources जो है मिल ही नहीं रहा है। तो ये भी एक जो है प्रॉब्लम है, क्योंकि इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, उचित डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए। ठीक है, थर्ड प्रॉब्लम क्या है, indiscriminate exploitation of resources has lead to global ecological crisis. इसमें क्या है कि जो ग्लोबल क्राइसिस जो है, इकोलॉजिकल क्राइसिस जो है उत्पन्न हो गया। जैसे कि आ, इसमें हम ये देखते हैं ग्लोबल वार्मिंग।
बार-बार हम सुनते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग हो गया, तो व्हाट इज़ ग्लोबल वार्मिंग के लिए हम थोड़ा सा ये देख लेते हैं कि global warming is the ongoing rise of average temperature of the earth. जो अर्थ का जो है एवरेज टेम्परेचर है वो जो है बढ़ता चला जा रहा है, इसी को हम जो है ग्लोबल वार्मिंग बोल रहे हैं। इसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स हैं, जैसे कि ग्लेशियर्स वगैरह पिघलने लगेगा तो जो कोस्टल एरियाज़ में जो भी गांव वगैरह हैं वहाँ पे पानी राइज हो जाएगा, वो जो है सबमर्ज हो जाएगा। कुछ ऐसा भी हो सकता है कि एग्रीकल्चरल लैंड भी जो है सबमर्ज हो जाए, तो ये भी जो है इससे जो है एक प्रॉब्लम हो रहा है। और दूसरा इसमें है ozone layer depletion. Ozone layer depletion, इसका मीन्स क्या है थोड़ा हम इसको समझ लेंगे। The ozone layer is mainly found in the lower portion of the stratosphere. ये जो है lower portion of the stratospheres में होता है, जो कि 20 से 30 किलोमीटर अर्थ से जो है ऊपर ये होता है। और ये क्या करता है, it acts as a barrier. ये जो है एक प्रोटेक्टर काम करता है, प्रोटेक्टर और बैरियर काम करता है कि जो भी हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज जो है जो सूर्य से निकलते हैं वो जो है ये इसको एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है, नीचे नहीं आने देता है। इससे क्या होता है कि जो जितने भी जो है स्किन के प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, जैसे कि कैंसर्स वगैरह हो सकता है या वीकेंड इम्यून सिस्टम हो सकता है, तो उससे जो है हमारा जो है बचाव होता है। तो ये सब जो है ये रिसोर्सेज का जो है मिस यूटिलाइजेशन या ग्रीडी मैनर में यूटिलाइजेशन करने से ये सब प्रॉब्लम जो है एराइज हुए हैं, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं इसमें a an equitable distribution of resources has become essential. क्या है कि जो भी रिसोर्सेज है उसका बराबर न्याय संगत जो है उचित जो है डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए। तो क्यों, इससे क्या होगा कि सबको जो है जो रिसोर्सेज है सबको उस पर अधिकार है और सबके लिए जो है ये मिलेगा। अगर ऐसे ही चलता रहा जैसे कि हम जो है रैंडमली इनडिस्क्रिमिनेटली जो है यूज कर रहे हैं, तो हमारा जो है प्लानट जो है डेंजर में चला जाएगा, क्योंकि एक जो है लिमिट होता है किसी भी चीज़ को यूटिलाइज करने का। अगर हम आवश्यकता से ज़्यादा अगर यूज करेंगे तो जो है इको जो बैलेंस होता है, ठीक है, वो ख़राब हो जाएगा, ठीक है, और हमारी जो है जो भी प्लैनेट्स है उस पर डेंजर हो जाएगा। Therefore resource planning is essential for sustainable existence of all form of life. तो इसके लिए हमें क्या करना है, प्लानिंग करना है, जो भी रिसोर्सेज है उसको प्लान्ड वे में जो है हमें इसको यूटिलाइज करना है ताकि जो है हम अपने लाइफ को जो है सस्टेन कर सके, जो प्लैनेट्स पे लाइफ है उसको सस्टेन कर सकें और उसके लिए कोई खतरा जो है ना हो। तो जैसे कि सस्टेनेबल development का एग्जाम्पल आप लोग जानते हैं। Sustainable economic developments means development should take place without damaging the environment. मतलब कि सस्टेनेबल development क्या है कि इन्वायरमेंट को बिना डैमेज किए हुए अपने जो है आप development को कंटिन्यू रख सकते हैं। And development in present should not compromise with the needs of the future generation. और जो है प्रेजेंट में जुडिशियली हमें यूज करना है ताकि फ्यूचर जनरेशन के फ्यूचर जनरेशन के लिए भी वो रिसोर्सेज अवेलेबल हो। कहीं ऐसा ना हो कि हम जो है ये प्रेजेंट में ही वो रिसोर्सेज को पूरा ख़त्म कर दें और फ्यूचर जनरेशन के लिए वो रिसोर्सेज ना बचे, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें रिसोर्स प्लानिंग करना पड़ेगा। ठीक है, तो अभी हम देखेंगे resources planning हम कैसे कर सकते हैं और उसमें क्या-क्या हमें करना है। Resource planning. Planning is widely accept, accepted strategy for judicious use of resources. ये जो है रिसोर्स प्लानिंग का मतलब क्या है, हमें ऐसा प्लान करना है कि कितना रिक्वायरमेंट है हमें रिसोर्सेज का, उतना ही जुडिशियली मतलब कि न्याय संगत हमें यूटिलाइज करना है। ठीक है, ये, ये जो है बहुत ज़रूरी है, हाँ, स्पेशली जो है हमारे कंट्री के लिए। जैसा कि हमें पता है कि हमारी कंट्री जो है इनॉर्मस डाइवर्स है in the availability of resources. There are region which are rich in certain type of resources. कुछ रीजन्स ऐसे हैं कि जहाँ पे certain type of resources available है, लेकिन जो है कुछ रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं है। ठीक है, तो अभी हम देखेंगे। और कुछ में जो है शॉर्टेज है, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे हम ले सकते हैं कि जो रिचेस्ट सोर्स है हमारा जो है मिनरल्स का, ये जो है झारखंड है, छत्तीसगढ़ है एंड एमपी है। ये जो है ये वाइटल रिसोर्सेज हैं हमारे किस चीज़ के, यहाँ पे मिनरल्स जो है बहुत ज़्यादा होते हैं, मिनरल्स एंड कोल। ठीक है, ये जो है मिनरल्स एंड कोल के जो है रिसोर्सेज यहाँ पे बहुत ज़्यादा है। अब हम अरुणाचल प्रदेश में देख सकते हैं, Arunachal Pradesh has abundance of water resources but Lacks in infrastructure development. तो कहने का मतलब क्या है कि कुछ ऐसी जगह हैं जहाँ पे रिसोर्सेज एक तो अवेलेबल है बट अदर्स रिसोर्सेज जो है नहीं है। जैसे कि अरुणाचल का एग्जांपल्स में वहाँ पे पानी है लेकिन अदर इंफ्रास्ट्रक्चर जो है नहीं है। और जो है राजस्थान में endowed with solar and wind energy, यहाँ पे जो है राजस्थान में क्या है सोलर एंड विंड एनर्जी से भरपूर है बट वहाँ पे पानी नहीं है। कोल्ड डिजर्ट ऑफ लद्दाख में हम अगर देखते हैं तो वो जो है सब, आ, कंट्री से जो है आइसोलेटेड है। वहाँ पे जो है कल्चरल हेरिटेज जो है रिच है बट डिफिशियंट इन वाटर है, इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ पे नहीं है। ठीक है, तो this calls for the balance resources planning in the natural state. तो इससे हमें क्या पता चलता, क्यों हम प्लानिंग करना चाहते हैं कि कंट्री के कुछ पार्ट्स में तो एक रिसोर्सेज या दो या तीन रिसोर्सेज अवेलेबल हैं बट अदर्स रिसोर्सेज की जो है लैक्स है, कमी है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, बैलेंस। ठीक है, जहाँ पे जो जिस रिसोर्सेज की कमी है वहाँ पे उस रिसोर्सेज को हमें जो है डेवलप करना है। ठीक है, मतलब कि जहाँ पे प्लेंटी ऑफ अवेलेबल है वहाँ से हमें वहाँ पे ट्रांसफ़र करना है, और वहाँ पे जो रिसोर्सेज एबंडेंस है वहाँ के जो है लोगों के यूटिलाइजेशन के बाद जो है बचता है तो उसको हम utilization for the other parts of the country कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हमें एक जो है बैलेंस बना के चलना है। For this planning is important, क्योंकि ये इतना बड़ा टास्क है कि ये इतनी ईजिली जो है नहीं हो पाएगा। इसके लिए पूरा हमें सर्वे करना पड़ेगा, मैपिंग करना पड़ेगा, total requirement of each states हमें देखना पड़ेगा। तो इसके लिए हमें planning is very very important. अब हम देखते हैं कि हमारे कंट्री में resource planning जो है कैसे होता है। Resource planning in India, ठीक है, हमारी कंट्री में कैसे हम resource planning करते हैं। तो resource planning जैसा कि मैंने बोला कि it is very complex process, जिसमें कि पहले क्या करना पड़ेगा हमें, आइडेंटिफिकेशन एंड इन्वेंट्री। ठीक है, आइडेंटिफिकेशन एंड इन्वेंट्री। पहले तो हमें उस रिसोर्सेज के किस टाइप का है और कितना है ये हमें जो है पता लगाना पड़ेगा, और पूरे रीजन में अक्रॉस द कंट्री, ठीक है, केवल एक रीजन से नहीं पता चलेगा। कोई अगर एक पार्टिकुलर जो है मिनरल्स जैसे मान लीजिए मिल रहा है तो वो कहाँ कहाँ पे किस कंट्री में कितना है ये सब हमें पता करना पड़ेगा। इसके लिए जो है हमें क्या करना पड़ेगा, सर्वे।
ठीक है, सर्वे कहाँ कहाँ पे क्या है जाके जो है देखना पड़ेगा, मैपिंग करना पड़ेगा, ठीक है, कि कितना जो है कहाँ पे है, पूरी उसकी प्लानिंग होनी चाहिए, मैपिंग होनी चाहिए। एंड वो किस प्रकार का है, क्वालिटी उसकी and quantity, qualitative and quantitative जो है एस्टिमेशन जो है उसका करना पड़ेगा, ठीक है, और उसका मेजरमेंट करना पड़ेगा। तो ये फर्स्ट जो है इंपॉर्टेंट इसका पार्ट है। तो देखिए ये it is not a task, easy task, इसमें बहुत सारे लोगों की इन्वॉल्वमेंट क्या हो सकता है। पहला उसको आइडेंटिफिकेशन करना, ठीक है, पूरी कंट्री में कितना है, सर्वेइंग करना, मैपिंग करना, वो किस क्वालिटी का है, क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव कितने में है, फिर उसका मेजरमेंट करना, ठीक है। दूसरा क्या है, involving a planning structure endowed with appropriate technology, और इसको जो है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना पड़ेगा, ठीक है, और टेक्नोलॉजी यूटिलाइज करना पड़ेगा। इसके लिए हमें क्या चाहिए, टेक्नोलॉजी चाहिए। अगर हम आइडेंटिफिकेशन हो गया, मैपिंग हो गया, क्वालिटी क्वांटिटेटिव हो गया, मेजरमेंट हमने कर लिया, तो उसको यूटिलाइज करने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए, टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी होना चाहिए, और टेक्नोलॉजी के साथ में इंस्टीट्यूट होना चाहिए आपका। इंस्टीट्यूशनल, इंस्टीट्यूशनल मतलब जो भी यूटिलाइज होगा उसमें इंस्टीट्यूशनल सेटअप होना चाहिए, ठीक है। इस इंस्टीट्यूशनल सेटअप में सब कुछ आपका आ जाएगा, जैसे कि आपका स्किल मैन पावर है, साइंटिस्ट है, ठीक है। तो ये सब जो है चीज़ें जो है इसको जो है रिसोर्सेज को डेवलपमेंट के लिए हमें चाहिए। स्किल्ड मैन पावर भी चाहिए आपको, ठीक है। तो जैसे आइडेंटिफिकेशन हमने कर लिया, फिर जो है टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूशनल सेटअप हम करेंगे पूरे उसके डेवलपमेंट करने के लिए, उसको जो है हमें रिगेन करने के लिए जहाँ भी है रिसोर्सेज उसको पाने के लिए, ठीक है। इसके बाद थर्ड स्टेप आता है हमारा matching the resources development plans with overall national development plans. अब जो है मैचिंग करना है, ठीक है। जैसे कि एक एग्जांपल्स हम ले लेते हैं कि एक जो है जैसे कि आयल हमें मिल गया, ठीक है, आयल, जैसे कि एक आयल मिल गया, तो अब हमें ये मैपिंग करना पड़ेगा कि कितना ये रिसोर्सेज हमारे पास है और ऑल ओवर द कंट्री में कहाँ कहाँ कितना रिक्वायरमेंट है, वहाँ से इसको हमें मैपिंग करना पड़ेगा, मैच करना पड़ेगा, ठीक है, मैचिंग करना पड़ेगा कि ये हमारे पास तो भंडार मान लीजिए कि दो या तीन स्टेट्स में मिल गए, ठीक है, तो टोटल रिक्वायरमेंट कितना है, तो ये मैचिंग करना पड़ेगा, तभी <clears throat> तभी जो है इसको हम बैलेंस्ड जो है चारों तरफ जो है कर सकते हैं और हर स्टेट्स को जो है ये ऑयल हम पहुंचा सकते हैं, ठीक है। तो इसमें जो है India जो है कंटिन्यूअस एफर्ट्स कर रहा है इस प्लानिंग को एग्जीक्यूट करने के लिए सिंस इंडिपेंडेंस। और फर्स्ट जो प्लान बना था, जो पहले 5 इयर्स प्लान बनता था 5-5 साल के लिए, तो उसी समय से जो है ये रिसोर्सेज को प्रॉपर यूटिलाइजेशन करने के लिए प्लान्स जो है India बना रहा है। तो the availability of resources is a necessary condition for the development of any region. तो इसका जो भी रिसोर्सेज है इसका development जो है इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। इसको रिसोर्स को यूटिलाइजेशन प्रॉपरली करना है और जो भी रिसोर्सेज हमारा है उसको हम यूटिलाइज करेंगे तभी जो है उस रीजन का development होगा। लेकिन केवल जो है जैसे कि ऑयल आपका मान लीजिए कि किसी स्टेट में, असम में मान लीजिए कि ऑयल मिल गया, फॉर एग्जांपल्स ओनली मैं ये दे रहा हूँ कि जैसे कि असम में जो है आपका ऑयल मिल गया, लेकिन आपके पास जो है टेक्नोलॉजी नहीं है यहाँ पे, ठीक है, नो टेक्नोलॉजी। तो हम इसको जो हमारा ये रिसोर्स है उसको यूटिलाइजेशन नहीं कर सकते। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, टेक्नोलॉजी की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो स्टिल हम देखते हैं कि कुछ अभी हमारे India में कुछ स्टेट्स जो है ऐसे हैं जो कि रिच इन मिनरल्स हैं, ठीक है, लेकिन स्टिल they are backward, ठीक है, still they are backwards. Backwards why <clears throat> जो है, though they are rich in minerals, why they are backward? Because they have the resources but they don't have the technology. तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि यहाँ पे टेक्नोलॉजी सेटअप करना पड़ेगा और उस जो भी रिसोर्सेज है उसको यूटिलाइज करना पड़ेगा, ठीक है, उस स्टेट की हेल्प करना पड़ेगा ताकि फिर जो है ये रिसोर्सेज को जो है other parts of the country में एज पर द रिक्वायरमेंट जो है हम भेज सकते हैं, ठीक है। अब हम थोड़ा सा पीछे हिस्ट्री में चलते हैं, ठीक है, कि कैसे जो है development हुआ था कोलो। तो एक जो है आपका कोलोनाइजेशन पीरियड था। तो कोलोनाइजेशन पीरियड में क्या हुआ था कि जो भी जहाँ पे ज़्यादा रिसोर्सेज थे, जहाँ पे ज़्यादा रिसोर्सेज थे वहीं पे जो है टेक्नोलॉजी का सेटअप किया गया, ठीक है, टेक्नोलॉजी का सेटअप किया गया ताकि उस रिसोर्सेज को यूटिलाइज किया जा सके। और जो है ये जो स्पॉट थे जहाँ पे जो है रिसोर्सेज थे वो फॉरेन ट्रेडर्स के लिए जो है इम्पोर्टेंट थे। तो it was primarily the higher level of technology development of the colonial countries that help them to exploit resources. तो जो कॉलोनियल पीरियड था, जैसे कॉलोनियल पीरियड <clears throat> जो है हम जो है अंग्रेज़ों का जो है पीरियड को अपने कंट्री में that can be taken as the colonial period, ठीक है। तो उस पीरियड में उन्होंने क्या किया कि जहाँ पे रिसोर्सेज ज़्यादा थे वहाँ पे उन्होंने ज़्यादा टेक्नोलॉजी का यूटिलाइजेशन किया, तो वहाँ पे जो है उस एरिए में जो है development ज़्यादा हुआ। Therefore Resources can contribute to development only when we are accompanied by appropriate technology, technological development and institutional changes. जब तक कि हम वहाँ पे टेक्नोलॉजी को यूटिलाइज नहीं करेंगे और इंस्टीट्यूशनल सेटअप नहीं करेंगे, तब तक जो है हम वहाँ पे रिसोर्सेज को यूटिलाइज नहीं कर सकते। ठीक है, तो India में जो है कोलोनाइजर पीरियड में इसका एक्सपीरियंस हुआ था। Therefore in India development in general and resource development in particular does not involve the availability of the resources but also the technology, quality of human resources and the historical experience of people. इसके लिए सब कुछ चाहिए हमें। क्या-क्या चाहिए हमें? टेक्नोलॉजी भी चाहिए और क्वालिटी ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज मतलब स्किल्ड जो कि नॉलेजेबल पर्सन है वो चाहिए, एंड हिस्टोरिकल एक्सपीरियंस भी चाहिए। तो ये हमने देखा कि development कैसे। अब जो है कंजर्वेशन ऑफ रिसोर्सेज, अब हम देखेंगे कंजर्वेशन ऑफ रिसोर्सेज। तो जैसा कि हमें पता है कि resources are very important for development activity, ठीक है, बट ये जो है इरेशनल कंजप्शन, मतलब कि फालतू का अगर हमारा पूरा रिक्वायरमेंट फुलफिल हो रहा है उसके बावजूद भी हम एक्स्ट्रा जो है एक्सट्रैक्शन कर रहे हैं, ठीक है, दोहन कर रहे हैं, इससे क्या होगा कि socio economic and environment problems, जैसा कि हमने देखा था डिप्लीशन ऑफ, uh, ओजोन लेयर्स के बारे में देखा था, ग्लोबल वार्मिंग, ये सब जो है प्रॉब्लम्स जो है स्टार्ट हो जाएंगी। तो इसको ख़त्म करने के लिए हमें क्या करना है कि जो भी रिसोर्सेज हैं उसको कंजर्व करना है, उसको जो है प्रिजर्व करना है, जितना हम यूटिलाइजेशन कर सकते हैं उतना ही यूटिलाइजेशन करना है, और जो है उसको हम जो है फ्यूचर जनरेशन के लिए भी हम प्रिजर्व कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें जैसे कि गांधी जी भी इसमें अपना वॉइस को उन्होंने ये किया कि ग्रीडी नहीं होना चाहिए। जैसे कि ग्रीडी जो है, जो रिसोर्सेज हैं और इसको हमें free gift of the nature नहीं समझना चाहिए, ऐसा नहीं है, क्योंकि अगर जो है फ्री गिफ्ट ही रहता तो फिर ये जो है इको बैलेंस सिस्टम नहीं बिगड़ता। ठीक है, तो हमें ये देखना है कि जो भी हमारे इस स्फीयर में, इनवर्स, यूनिवर्स में या अर्थ में जितने भी रिसोर्सेज हैं उसको हमें बैलेंस्ड बना के चलना है, ताकि कभी क्या होगा कि अगर हम बैलेंस नहीं बनाएंगे तो जो है बहुत नियर, अ, अ, आगे फ्यूचर में जो है जनरेशन के लिए प्रॉब्लम होगा और पूरे अर्थ के लिए भी, इकोसिस्टम के लिए भी प्रॉब्लम होगा। तो इसमें सेल्फिश नेचर जो है नहीं चलना चाहिए, जितना रिक्वायरमेंट है हमें उतना ही जो है रिक्वायरमेंट यूज करना है। ठीक है, तो ये कंजर्वेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, तो आ, इस क्लास में हम इतना ही कवर करेंगे। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि टाइमली आप लोगों को वीडियो मिलता रहेगा। Okay, thank you.